दोस्तों, वैसे तो the kapil sharma show का हर कैरेक्टर दमदार है, लेकिन कुछ कैरेक्टर इतने पॉपुलर हो जाते हैं कि असल ज़िंदगी में भी लोग उन्हें उसी नाम से बुलाते हैं। और एक बार कैरेक्टर पॉपुलर हो जाने से पब्लिक में उनकी डिमांड बढ़ती है और उन्हें ज़्यादा पैसा और पब्लिक अटेंशन मिलती है। The kapil sharma show में डॉक्टर मशहूर गुलाटी और बच्चा यादव का कैरेक्टर इसी तरह का कैरेक्टर है। सपना ब्यूटी पार्लर की मालकिन यानी कृष्णा ने भी बहुत छोटे से वक्त में सपना का कैरेक्टर इतना पॉपुलर कर दिया है कि उनके आते ही स्टेज खिल उठता है। हालांकि कुछ कैरेक्टर जैसे chandu chaiwala या भूरी आज भी एक परमानेंट कैरेक्टर पाने के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। यही कारण है कि बीच-बीच में ऐसी खबरें आती है कि chandan prabhakar को काम नहीं मिल रहा है या सुमोना को ऑन स्क्रीन प्रेजेंस बहुत कम मिल रही है। हालांकि दोस्तों, chandu और कपिल की नोकझोंक chandan चाय वाले कैरेक्टर की नींव है, यदि ऐसा कहा जाए तो कोई हर्ज नहीं। उसी तरह सुमोना और कपिल की नोकझोंक को दर्शकों द्वारा ज़्यादातर पसंद किया जाता है, यानी kapil sharma हमेशा इन दोनों के परफॉर्मेंस में खुद को शामिल करके इनके कैरेक्टर को पॉपुलर करने की जुगत में लगे रहते हैं। लेकिन अब धीरे-धीरे chandan prabhakar ने कुछ ऐसे कैरेक्टर करने शुरू कर दिए हैं जो दर्शकों को काफ़ी पसंद आ रहे हैं, जैसे kabir singh और shakal, जिसका फेमस डायलॉग है।
Welcome my friend, welcome. अजीब जानवर है ये, कितना भी खाए भूखा रहता है।
चंद, दोस्तों, chandan का जो कैरेक्टर ऐसा कैरेक्टर था जो आपको याद आएगा ही। इसमें chandan खुद के सहारे पब्लिक को एंटरटेन करने में कामयाब हो पाए हैं और मेरी ही तरह आप भी इसे आगे देखना चाहते होंगे। वैसे दोस्तों, आपको बता दें कि chandan का ये कैरेक्टर पहली बार the kapil sharma show में प्रस्थानम मूवी की प्रमोशन करने आए बॉलीवुड के खलनायक संजय दत्त और उनकी बीवी मान्यता के सामने chandan द्वारा किया गया था और उस एपिसोड में chandan के इस कैरेक्टर ने पहली बार कपिल और कृष्णा के परफॉर्मेंस को फेट कर दिया था। chandan का यह कैरेक्टर इतना कामयाब रहा कि I T award में भी chandan को एज ए shakal परफॉर्म करने का मौका मिला। अब लगता है कि chandan prabhakar का ये कैरेक्टर उन्हें खुद के सहारे लोगों को हंसाने में मदद करेगा, जिससे शो में उनकी जगह परमानेंट होगी और वो ज़्यादा बेहतर कॉमेडी कर पाएंगे। दोस्तों, kapil sharma जैसे शो पर प्रोड्यूसर मेकर्स के बहुत से पैसे लगे होते हैं। यदि कोई कैरेक्टर अच्छी टीआरपी नहीं दे पाएगा तो जाहिर सी बात है उसे स्क्रीन प्रेजेंस कम मिलेगी और हो सकता है उसकी शो से छुट्टी भी हो जाए। इसलिए इस शो में परमानेंट बने रहने के लिए डॉक्टर गुलाटी, बच्चा यादव या सपना जैसे कैरेक्टर का होना बहुत जरूरी है, जो हमेशा लोगों की पसंद बने रहें। उम्मीद है कि chandan prabhakar का ये कैरेक्टर दर्शकों को हंसाएगा और लोग उन्हें इस कैरेक्टर में देखने को उत्साहित रहेंगे। वैसे दोस्तों, आपको कैसा लगता है chandan prabhakar का ये साकार लुक और कैरेक्टर? अपनी राय जरूर दें और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, वरना मुझे भी आपको ये मगरमच्छ दिखा के कहना होगा।
अजीब जानवर है ये, कितना भी खाए भूखा रहता है।